नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं रीट भर्ती परीक्षा 2021 को लेकर बहुत ही बड़ी अपडेट। रीट के विद्यार्थियों को लगा बड़ा झटका, रीट परीक्षा को लेकर बड़ा खुलासा, 16 लाख बेरोजगारों के लिए बुरी खबर। तो दोस्तों देख लेते हैं क्या है पूरी खबर। दोस्तों आज की खबर है, अध्यापक भर्ती नहीं आसान, लंबे समय तक अटक सकती है रीट। साढ़े सोलह लाख अभ्यर्थियों को रीट का अभी लंबा इंतजार, इकतीस हजार अध्यापकों की होनी है भर्ती अजमेर। राज्य में तृतीय श्रेणी अध्यापक भर्ती का रास्ता अब आसान नजर नहीं आता। पहले सामाजिक संगठनों और जनप्रतिनिधियों के दबाव और दूसरी बार कोरोना की रफ्तार की वजह से स्थगित हो चुकी अध्यापक पात्रता परीक्षा रीट के लिए अब लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। रीट के माध्यम से राज्य में इकतीस हजार से अधिक अध्यापकों की भर्ती की जानी है। इसके लिए सोलह लाख चालीस हजार से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन कर रखा है। तैयारियों को लगा विराम। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान ने रीट के लिए रिकॉर्ड समय में तैयारी पूरी कर ली थी। रीट के लिए 25 अप्रैल को तारीख तय की, परीक्षा केंद्रों का निर्धारण भी कर लिया गया, लेकिन उस दिन महावीर जयंती होने के कारण जैन समाज के सामाजिक संगठनों ने परीक्षा स्थगित करने की मांग की थी। जनप्रतिनिधियों ने महावीर जयंती के दिन परीक्षा नहीं करवाने की अपील की। ये मुद्दा विधानसभा में भी उठाया गया। आखिर शिक्षा बोर्ड ने रीट को स्थगित कर दिया। हालाँकि शिक्षा बोर्ड ने इसकी मुख्य वजह आर्थिक रूप से पिछड़े अभ्यर्थियों की अवसर देने के लिए नई अधिसूचना जारी करने को बताया है। दूसरी बार कोरोना ने पहुंचाई बाधा। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने काफी जदोजहद के बाद रीट की नई तारीख 20 जून तय की थी, लेकिन कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर ने सभी समीकरण बिगाड़ दिए। हालात संभलते नहीं देखकर आखिरकार राज्य सरकार ने 20 जून को होने वाली रीट भी स्थगित कर दी। बोर्ड प्रशासन सरकार के भरोसे। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में लगे लॉकडाउन और कोरोना संक्रमण की वजह से हालात को देखते हुए अपने स्तर पर कोई निर्णय नहीं कर सकता। बोर्ड परीक्षाएँ हो या फिर अध्यापक पात्रता परीक्षा, इन्हें आयोजित कराने का निर्णय सीधे राज्य सरकार के द्वारा किया जाता है। राज्य सरकार फिलहाल बारहवीं और दसवीं की बोर्ड परीक्षाओं को लेकर संशय बना हुआ है। बोर्ड प्रशासन के समक्ष भी पहले प्राथमिकता सालाना परीक्षाएँ हैं। बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर डीपी जारोली का मानना है कि कोई भी परीक्षा आयोजित करवाने का जो निर्णय है वो राज्य सरकार करेगी। बारहवीं और दसवीं बोर्ड की परीक्षाएँ होने की स्थिति में इनकी तैयारी और परिणाम निकालने में काफी समय लग, लग जाएगा। उधर शिक्षा बोर्ड ने आर्थिक रूप से पिछड़े अभ्यर्थियों को रीट के अवसर देने के लिए नई अधिसूचना अब तक जारी नहीं की है। लिहाजा रीट के लिए अभ्यर्थियों को फिलहाल लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं, सबसे पहले दसवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षाएँ होगी, फिर इनका परिणाम जारी होगा।
और दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं, ऐसी प्रक्रिया में तीन से लेकर चार महीने लग जाएंगे। अभी स्थिति सामान्य नहीं है, जुलाई में बोर्ड की परीक्षाएं होनी है, सितंबर तक रीट होने की पूरी संभावना है। तो दोस्तों, ये तो थी रीट से जुड़ी बड़ी अपडेट जो आपके लिए जाना भी जरूरी था। आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।